हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं महेश स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार Aim With Us में। तो दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, आप लोग यहां पे देख सकते हैं SSC gd 2024 अगर आप लोग देने वाले हैं तो ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्यों? क्योंकि हम लोग देखिए चैप्टर वाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं chapter wise math paper solution. सबसे पहले हम लोग परसेंटेज पढ़ेंगे, उसके बाद से आने वाले दिनों में जितने भी टॉपिक हैं, परसेंटेज, लाभ हानि, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, time and distance, time and work, सारे चैप्टर मैं आपको चैप्टर वाइज करवाऊंगा। तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग इस क्लास की सोल्यूशन पीडीएफ पाना चाहते हैं तो Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में या वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिंक दे देंगे, आप लोग वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या लिखा गया है, लिखा गया है एक कॉलेज में दो कोर्स होते हैं, एक एम कॉम में 500 में से 450 स्टूडेंट मतलब छात्र पास हुए, जबकि एमए में 2000 छात्रों में से 1500 छात्र पास हुए। कॉलेज का कंबाइन पास प्रतिशत आप लोगों को ज्ञात करना है। तो देखिए इस सवाल को लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है, आपको बेस्ट अप्रोच बताएंगे जो आप लोग एग्जाम में लगा सकते हैं। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे टोटल, यहाँ पे देखिए यहाँ पे 500 है, यहाँ पे 2000 है। तो सबसे पहले आप लोगों को इनका रेशियो ले लेना है। तो चलिए यहाँ पे मान लेते हैं हम लोग क्या ले लें, मान लीजिए हमारी ये ए है और यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। आप लोग ऐसे समझिए, यहाँ पे या तो एम कॉम लिखा गया है या एम ए लिखा गया है। तो सबसे पहले आप लोग इसको ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए। अपनी भाषा में अगर आप लोग क्वेश्चन को आसान बनाना चाहते हैं तो कुछ भी ले सकते हैं। तो चलिए हम लोग ए ले लिए हैं और बी मान लिए हैं। टोटल यहाँ पे देखिए आप लोगों को कितना दे दिया गया है, 500, और यहाँ पे टोटल कितना दे दिया गया है, 2000। अगर आप लोग सिंपल सा इसका अगर आप लोग रेशियो निकालेंगे, देखिए डबल जीरो से ये डबल जीरो कट जाएगा, 5 से काटेंगे कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा। मतलब सिंपल सा ए रेशियो बी आपको कितना मिल गया है, तो यहाँ पे 1 आ जाएगा, यहाँ पे क्या लिखे हैं, यहाँ पे 1 लिखे हैं, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा। अब आपको क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले देखिए टोटल, देखिए सबसे पहले परसेंटेज ज्ञात कीजिए। टोटल कितना नंबर है, 500, 500 में से 450 स्टूडेंट क्या हो रहे हैं, पास हो रहे हैं। तो टोटल में 500 में से 450 स्टूडेंट पास हो रहे हैं। अब परसेंटेज निकालने के लिए क्या कर देंगे, 100 से गुणा कर देंगे। अब देखिए डबल जीरो से ये डबल जीरो कट जाएगा, 5 से काटेंगे पाँच नवा पैंतालीस, यानी 90% आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या लेना है, 90 ले लेना है। पुनः उसी प्रकार देखिए टोटल आउट ऑफ 2000, 2000 में से 1500 जो स्टूडेंट हैं पास हो रहे हैं, और गुणे आपको क्या कर देना है, 100 कर देना है। अगर इसका पासिंग परसेंटेज ज्ञात करेंगे तो देखिए ये डबल जीरो से ये डबल जीरो, वन जीरो से ये वन जीरो, और 2 से 150 को डिवाइड कर देंगे कितना आ जाएगा, 75 आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या लिख देना है, 75 लिख देना है। उम्मीद करता हूँ इतना आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा होगा।
पचहत्तर हो गया। अब हमसे पूछा है देखिए कंबाइन पास परसेंटेज ज्ञात करना है, तो सीधे आप लोग क्या ले लेंगे, एवरेज इसका ले लेंगे। तो इसका इसमें गुणा करेंगे, इसका इसमें गुणा करेंगे, तो यहाँ से तो नब्बे आ जाएगा, नब्बे अब प्लस पचहत्तर दूना के डेढ़ सौ, डेढ़ सौ दूना के पंद्रह दूना के तीस, यानी तीन सौ आ जाएगा। और बटा में क्या करना है, ये एक प्लस चार जोड़ देंगे कितना आ जाएगा, पाँच। अगर जैसे डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, देखिए पाँच से काटेंगे तो यहाँ पे अठारह आ जाएगा, पाँच से इसको काटेंगे पाँच इकतीस साठ आ जाएगा, साठ और अठारह जोड़ देंगे कितना आ जाएगा, अठहत्तर परसेंट। तो इस सवाल का राइट आंसर कितना आ जाएगा, अठहत्तर परसेंट, यानी पहला वाला ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। देखिए लिखा गया है एक मोबाइल की कीमत पहले क्रमिक रूप से पाँच परसेंट दो परसेंट की कमी होती है और उसके बाद कीमत में क्रमिक रूप से दस परसेंट और बीस परसेंट। देखिए हिंदी में यहाँ पे एक सौ पाँच लिखा है लेकिन एक सौ पाँच नहीं है, ये क्या है हमारा दस परसेंट और दूसरा यहाँ पे क्या दे दिया गया है बीस परसेंट। आप लोग इंग्लिश का क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए मोबाइल की आगे क्या बोला गया है, मोबाइल की कीमत में अंतिम परिवर्तन क्या है। तो देखिए इस सवाल को भी लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है। सबसे पहले बेस्ट अप्रोच आपको क्या करना पड़ेगा, तो इस क्वेश्चन को हम लोग देखिए रेशियो से करेंगे। देखिए सबको पता है, क्या पता है, पाँच परसेंट बराबर आप लोगों को क्या लिख सकते हैं, इसको एक बटा में बीस लिख सकते हैं। और दो परसेंट बराबर ये क्या होता है, एक बटा में पचास हो जाएगा। दो परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, एक बटा में पचास। और दस परसेंट को तो सभी लोगों को पता है कितना होता है, एक बटा में दस होता है। और बीस परसेंट किसके इक्वल होता है भैया, तो बीस परसेंट एक बटा पाँच के इक्वल होता है। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा ओवरव्यू है, आप लोगों को अच्छे से पता होगा। नहीं पता है तो कोई बात नहीं है, आप लोग इसको जान लीजिए। देखिए सबसे पहले आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, तो देखिए पाँच परसेंट को कितना बताए थे, एक बटा में बीस, मतलब कमी हो रही है। तो सीधे सीधे देखिए बीस रुपये का सामान एक रुपये कम कर देंगे तो ये आप लोग ऐसे समझिए कितने में बेच रहे हैं आप लोग, उन्नीस रुपये में बेच रहे हैं। दो परसेंट मतलब पचास रुपये, पचास रुपये का सामान अब कितने में चला जाएगा, उनचास रुपये में चला जाएगा। सिंपल सा लॉजिक यही है। देखिए कमी हो रहा है, जैसे मान लीजिए, मान लीजिए कितना दे दे, मान लीजिए बीस परसेंट है, अब बोला जाए इसमें कमी हो रही है, मान लीजिए बीस परसेंट की कमी हो रही है, तो बीस परसेंट को क्या लिखेंगे, एक बटा में पाँच लिख सकते हैं। तो अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा है कैसे, देखिए ये पाँच रेशियो चार कैसे, ये चार कैसे हो गया, तो आप लोग देखिए सीधे सीधे बीस का ना, बीस, बीस परसेंट का पाँच गुणे अगर पाँच निकाल देंगे, पाँच का अगर बीस परसेंट अगर आप लोग निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो मतलब पाँच में एक की कमी हो रही है तभी यहाँ पे चार आ जाएगा। तो सिंपल सा लॉजिक यही है।
आप लोग अच्छे से समझिएगा, क्योंकि देखिए हर एक चीज़ जैसे क्वेश्चन आएगा उसके बाद से हम कंसेप्ट भी आप लोगों को एक्सप्लेन करेंगे, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना होगी। देखिए अगर दस परसेंट को लिखेंगे तो एक बटा में दस, यहाँ पे वृद्धि हो रहा है तो दस प्लस एक जोड़ देंगे तो यहाँ से दस रुपये का सामान आप लोग कितने में बेचेंगे, ग्यारह रुपये में। बीस परसेंट का मतलब अभी आप लोगों को मैं बता चुका हूँ कितना हो जाएगा, एक बटा में पाँच, मतलब पाँच रुपये का सामान अब छः रुपये में चला जाएगा। तो अब आप लोगों को देखिए सिंपल सा गुणा करना है, तो गुणा कैसे करेंगे, तो देखिए अगर दो से डिवाइड करेंगे तो दो तिहाई छः, दो से इसको काट देंगे कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। अब देखिए दस आ गया, यहाँ पे पाँच का पचास पच्चीस, ये ट्रिपल जीरो है तो यहाँ पे कितना आ जाएगा हमारा पच्चीस हज़ार। अगर डायरेक्ट अगर आप लोग गुणा करना चाहेंगे तो देखिए गुणा भी करने का अलग-अलग तरीका है। तो अगर आप लोग देखिए सबसे पहले उनचास है ना, देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, उनचास गुणा उन्नीस करना है तो हम लोग बीस माइनस वन कर देंगे। उनचास दूना के अंठानवे, नौ सौ अस्सी में से अगर आप लोग उनचास घटा देंगे यहाँ पे कितना आ जाएगा दस, दस में से नौ जाएगा एक, यहाँ पे तीन और यहाँ पे कितना आ जाएगा नाइन आ जाएगा। अब गुणे आपको क्या करना है, तीन बचा है, तीन से गुणा कर देंगे तो देखिए तीन एक में तीन, तितली के नौ और नौ तिरी सत्ताईस। अब मैं ग्यारह से गुणा करना है। अब ग्यारह का मल्टीपल कई बार आपको मैं बता चुका हूँ क्या हो जाएगा, सबसे पहले तीन लिखेंगे, नौ तीन बारह के दो हासिल एक, नौ सात सोलह, एक सत्रह के सात हासिल एक, और सात दो नौ एक दस, और दो में एक जोड़ देंगे कितना आ जाएगा तीस सात सौ तेईस। तो आप लोग ये डायरेक्ट लिख सकते हैं, कितना लिख सकते हैं तीस सात सौ तेईस। अगर आप लोग कैलकुलेशन बचाना चाहते हैं तो इसी प्रकार से गुणा कीजिए, अन्यथा आपको ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अब आप लोग ऐसे समझिए, देखिए पच्चीस हज़ार का सामान है, आप लोग तीस हज़ार सात सौ तेईस रुपये में बेच रहे हैं, तो आपको क्या हो, हो रहा है, फ़ायदा हो रहा है, कितने का हो रहा है। तो सिंपल सा आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखिए सत्तावन सौ तेईस रुपये का फ़ायदा हो रहा है, किस पे हो रहा है भैया, ये पच्चीस हज़ार पे हो रहा है, हो रहा है ना। और गुणे आप लोग क्या कर देंगे, सौ कर देंगे। अब इसी को आप लोगों को क्या करना है, डिवाइड करना है। तो देखिए ये डबल जीरो से ये डबल जीरो कट जाएगा। अब आप लोगों को देखिए यहाँ पे दो सौ पचास दे दिया है और सत्तावन तेईस में डिवाइड करना है। तो सबसे पहले देखिए पचास दूना के ये तो दो बार तो जाएगा ही, जाएगा ना, तो यहाँ पे पाँच सौ आ जाएगा, यहाँ पे पुनः सात सौ तेईस बचेगा। पुनः जैसे दो बार लेके जाएंगे, जैसे दो बार लेके जाएंगे तो आप लोगों को क्या आ जाएगा पचास, देखिए ढाई सौ, ढाई सौ दूना के पाँच सौ, और पुनः यहाँ पे क्या बचेगा तेईस बचेगा, तेईस बचेगा। तो आप लोग इस सवाल को भी लगा सकते हैं एक बार पुनः यहाँ पे दशमलव लगा के अगर जीरो बढ़ाएंगे तो ये डी वाला ऑप्शन आप लोगों का राइट आंसर आ जाएगा। इतना तो आप लोग कर ही सकते हैं। देखिए कुछ चीज़ें आप लोग अच्छे से समझिएगा, बाकी कैलकुलेशन की प्रैक्टिस आप लोग करते रहिए, बाकी आपका खेल कैलकुलेशन है। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं।
देखिए क्या लिखा गया है, एक स्कूटर की, सॉरी देखिए लिखा गया है एक स्कूटर की कीमत बीस परसेंट की कमी की गई और इसकी कीमत बहत्तर हज़ार रुपये है, तो इसका मूल्य क्या था। देखिए बीस परसेंट कमी मतलब बीस परसेंट को आप लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए बीस परसेंट को लिख सकते हैं एक बटा में पाँच लिख सकते हैं, तो कमी हो रहा है तो माइनस लगा सकते हैं। अब आगे बोला देखिए, देखिए पाँच रुपये का सामान है, आप लोग ऐसे समझिए एक रुपये की कमी हो गई है तो आप लोग कितने में दे रहे हैं, चार रुपये में। अब इसकी कीमत बहत्तर सौ है ओरिजिनल प्राइस, मतलब चार यूनिट बराबर आपको कितना दे दिया गया है, सॉरी बहत्तर हज़ार दे दिया गया है। तो वन यूनिट बराबर निकालेंगे तो देखिए कितना आ जाएगा, अट्ठारह के, के मतलब क्या होता है एक हज़ार आ जाएगा। तो पाँच यूनिट बराबर जैसे निकालेंगे तो अठारह पाँच कितना आ जाएगा, नब्बे के। तो इस सवाल का राइट आंसर कितना आ जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। देखिए क्या लिखा गया है, एक वॉशिंग मशीन का मूल्य पच्चीस हज़ार है। मूल्य में पहले बीस परसेंट की वृद्धि की गई और बाद में इसे बीस परसेंट कम कर दिया गया, तो वॉशिंग मशीन का वर्तमान मूल्य आप लोगों को ज्ञात करना है। देखिए ये वीडियो बहुत मेहनत से शूट हो रहा है, आपको बता देते हैं रात के ढाई बजे हैं और ढाई बजे मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, आप लोग सुबह देखेंगे। तो इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग फ़ायदा लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि अगर देखिए पढ़ाते समय कोई भी कैलकुलेशन मिस्टेक होता है तो उसके लिए दिल से सॉरी, क्योंकि मैं वीडियो को रीचेक नहीं कर पाऊँगा और थोड़ा हमारे पास भी टाइम की कमी रहती है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग समझिएगा। बाकी अगर कोई भी कैलकुलेशन मिस्टेक हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना सजेशन दे सकते हैं। चलिए क्वेश्चन को हम लोग पढ़ लिए हैं। देखिए इस सवाल को लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है, तो बेस्ट अप्रोच आपके लिए क्या हो जाएगा, तो रेशियो मेथड आप लोग अगर अप्लाई करेंगे तो ये सवाल आसानी वे में लग सकता है। कैसे कैसे देखिए, सबसे पहले बोला गया है मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि। बीस परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटा में पाँच, मतलब पाँच रुपये का सामान अब कितने में चला जाएगा, छः रुपये में जाएगा, वृद्धि हो रहा है तो एक जोड़ देंगे। फिर इसे बीस परसेंट की कमी, मतलब पाँच रुपये का सामान अब कितने में चला जाएगा, चार में चला जाएगा। अब देखिए यहाँ पे सीधे पचे या पच्चीस और छः चौके क्या करना है, चौबीस लिखना है। अब क्वेश्चन में आपको क्या दे दिया गया है, पच्चीस। देखिए पच्चीस यूनिट बराबर आपको कितना दे दिया गया है, पच्चीस के दे दिया गया है। तो वन यूनिट बराबर कितना आ जाएगा, वन के, के मतलब क्या हो जाएगा, एक हज़ार। तो चौबीस यूनिट बराबर आपको क्या मिल जाएगा, तो चौबीस के मिल जाएगा। तो इस सवाल का राइट आंसर मतलब ऑप्शन नंबर पहला इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग आगे बढ़ते हैं।
देखिए ये भी सवाल बहुत अच्छा है, बार बार इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आप लोग अच्छे से समझिएगा। देखिए क्या लिखा गया है, यदि पेट्रोल की कीमत में 40% की वृद्धि हो जाती है तो इसकी खपत को कितने प्रतिशत कम किया जाना चाहिए ताकि पेट्रोल का खर्च समान रहे। तो देखिए इस सवाल को लगाने के लिए आपको अनेक प्रकार के फार्मूले, कंसेप्ट रटवाए जाएंगे, लेकिन आप लोग सिंपल सा ये लॉजिक सोचिए। आप लोगों को मैं एक बात क्लियर कर देता हूँ। सबसे पहले इसके पीछे का कंसेप्ट मैं आप लोगों को एक बार एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, क्योंकि इस टाइप के जो भी क्वेश्चन अगर फ्यूचर में आएंगे तो आप लोग इस क्वेश्चन को देखते ही हवा में उड़ा सकते हैं। कैसे? तो आप लोग सबसे पहले देखिए, एक कंसेप्ट होता है ए बी कंसेप्ट। कंसेप्ट हमारा क्या है? ए बी कंसेप्ट होता है। इसमें करना क्या पड़ता है तो आप लोग ऐसे समझिए, जैसे मान लीजिए ए है और यहाँ पे बी है। आप लोग समझिए, अगर बोला जाए ए की आय बी की आय से बीस परसेंट अधिक है, ए की आय बी की आय से बीस परसेंट अधिक है, मतलब ये क्या है, प्लस बीस परसेंट अधिक है। अगर आपसे पूछा जाए कि बी की आय ए की आय से कितने परसेंट कम है, तो सिंपल सा देखिए आपको लॉजिक क्या लगाना पड़ेगा। देखिए बीस परसेंट का मतलब क्या होता है, प्लस एक बटा में पाँच हो रहा है, हो रहा है ना। अब यहीं पे पूछा जाए बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत कम है, सॉरी यहाँ पे पचास लिख दिया, यहाँ पे कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से अगर ये पूछा जाए बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत कम है, कम है तो मतलब यहाँ पे सीधे सीधे देखिए प्लस पाँच है। अगर कमी होगी तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, माइनस लगाना पड़ेगा। अब देखिए ये जो वन है ना, इसको सेम आप लोग ऐसे लिखिए, ऐसे समझ लीजिए कि ये ऊपर वाले क्या है हमारे भगवान है, समझिए भगवान को आप लोग टच नहीं कर सकते हैं, समझ रहे हैं ना। अब नीचे वाले हम लोग ये क्या है, इंसान है। अब भैया ये पाँच अगर इंसान है तो प्लस है ऊपर, तो पाँच प्लस एक यहाँ पे कितना आ जाएगा, छः, और एक बटा में छः कितना होता है, सोलह दशमलव छः सात परसेंट के इक्वल होता है। तो अगर पूछा जाए ए की आय बी की आय से बीस परसेंट अधिक है तो बी की आय ए की आय से कितने परसेंट कम है, तो सोलह दशमलव छः सात परसेंट। अगर मान लीजिए कल को, अगर मैं आप लोगों को बता देता हूँ, कल को अगर दे दिया जाए, मान लीजिए यहाँ पे ए है और यहाँ पे बी है। अब ए बी से, ए जो है बी से मान लीजिए बीस परसेंट कम है, बीस परसेंट कम है, बीस परसेंट का मतलब क्या होता है, माइनस एक बटा में पाँच होता है, कम है। अब पूछा जाए यहीं से ऐसे कि बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत कम है, समझ रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए सिंपल सा प्लस लगेगा, सॉरी कम है नहीं अधिक है, यहाँ पे क्या है प्लस माइनस है, ए की आय बी की आय से बीस परसेंट कम है, तो पूछा जाए बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत अधिक है, तो यहाँ पे देखिए अधिक के लिए प्लस करना पड़ेगा। सबसे पहले ऊपर वाले भगवान जी हैं तो भगवान को सेम वन लिखेंगे। अब पाँच में से अगर एक घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। एक बटा में चार क्या होता है भैया, पच्चीस परसेंट के इक्वल होता है। तो बस यही कंसेप्ट आप लोगों को लगाना है और ये सवाल आप लोगों का लग जाएगा। इस कंसेप्ट से हमें यही सीख मिलती है, जैसे मान लीजिए अगर एक वैल्यू बढ़ेगी जैसे मान लीजिए यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, ठीक, ए है बी है। अगर एक वैल्यू मान लीजिए प्लस एक बटा चार से एक बटा पाँच से बढ़ रही है, ये इंक्रीज हो रहा है, तो दूसरी वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस के साथ डिक्रीज होगी, कितना हो जाएगी, तो एक बटा पाँच है तो यहाँ पे एक आएगा, अब पाँच प्लस एक जोड़ देंगे छः। अगर कल को मान लीजिए एक बटा में यहाँ पे सात दे दिया जाए, ये इंक्रीज हो रहा है, तो सेकेंड वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, घट जाएगी। कितना घटेगी, तो सेकेंड वाली वैल्यू देखिए सबसे पहले तो ये इंक्रीज होगा, ये एक घटेगा तो दूसरा क्या हो जाएगा हमारा, बढ़ेगा, बढ़ेगा ना। देखिए कंसेप्ट बता रहे हैं, अगर आप लोग समझ जाएंगे तो क्वेश्चन को आसानी वे में लगा सकते हैं इस टाइप के क्वेश्चन को। तो घटेगा, सॉरी यहाँ पे घट कमी हो रही है तो ये वाला बढ़ेगा, कितना बढ़ेगा, वन तो रहेगा, ये सात है, सात में से एक घटा देंगे कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। बस यही आप लोगों को करना है। ये क्वेश्चन बस एक लाइन का है, कभी भी इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे तुरंत आप लोग देखते हैं। अब देखिए सबसे पहले आप लोग यहाँ पे क्या दे दिया गया, चालीस परसेंट की कमी। चालीस परसेंट का मतलब क्या होता है, माइनस दो बटा में पाँच होता है, होता है ना। अब आप लोग देखिए कमी हो रहा है, चालीस परसेंट की कमी हो रही है, तो सेकेंड वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ेगी, प्लस हो जाएगी, होगी ना प्लस। अब देखिए ऊपर वाले भगवान जी हैं सेम रहेंगे, अब पाँच में से दो घटा देंगे कितना आ जाएगा, ये सॉरी यहाँ पे क्या हो रहा है, वृद्धि हो रहा है, तो यहाँ पे प्लस हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है, तो यहाँ पे प्लस दो बटा में पाँच हो जाएगा। अब ये वाली क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी, तो माइनस पाँच प्लस दो जोड़ देंगे कितना आ जाएगा, सात, और दो बटा में सात कितना होता है, अट्ठाईस दशमलव पाँच छः परसेंट होता है। तो इसका राइट आंसर यानी बी वाला ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए क्या लिखा गया है, लिखा गया है टीना अपने वेतन का तीस परसेंट भोजन पर, शेष का तीस परसेंट इन इंजन पर खर्च करती है और शेष उनचास सौ रुपये बचाती है, तो टीना का वेतन क्या था। तो देखिए इस सवाल को भी लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है। सबसे पहले आप लोगों को बेस्ट अप्रोच बताता हूँ, आप लोग समझिए। मान लीजिए इस टीना के पास हंड्रेड रुपये है। अब देखिए सौ का अगर आप लोग तीस परसेंट निकालेंगे कितना आ जाएगा, तीस। यहाँ पे क्या हो रहा है, तीस की कमी हो रही है तो कितना जाएगा, सत्तर। अब बोला गया है शेष का तीस परसेंट, सत्तर का अगर आप लोग तीस परसेंट ज्ञात करते हैं कितना आ जाएगा, माइनस इक्कीस इसमें घटा देंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, उनचास आ जाएगा। यही उनचास यूनिट बराबर आपको कितना दे दिया गया है, तो उनचास सौ। एक यूनिट बराबर सौ आ जाएगा, तो सौ यूनिट बराबर निकाल देंगे कितना आ जाएगा, टेन के मतलब दस हज़ार रुपये। इस सवाल का राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं।
देखिए लिखा गया है, एक व्यक्ति के वेतन में पहले चालीस परसेंट की कमी की गई और फिर चालीस परसेंट की वृद्धि की गई, तो वेतन में प्रतिशत कमी क्या थी। तो देखिए इस सवाल में हमेशा कमी होती है, तो आप लोग सीधे सीधे फार्मूला याद कर लीजिए, कंसेप्ट भी है नेट कमी, नेट कमी बराबर क्या माइनस यक्स स्क्वायर बटा में हंड्रेड हो जाएगा। जब भी मतलब दो सेम हो, जैसे मान लीजिए यहाँ पे चालीस परसेंट की कमी हो रही है, फिर चालीस परसेंट की वृद्धि, कल को आपको दे सकता है दस परसेंट की कमी हो रही है और दस परसेंट की क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, तब आप लोग ये फार्मूला यूज कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को आसानी वे में मतलब लगाया जा सकता है। कई प्रकार के, देखिए इस सवाल को लगाने के लिए अनेक प्रकार के मेथड है, रेशियो से भी लग जाएगा, सौ मान के भी लग जाएगा, लेकिन आप लोग अगर डायरेक्ट लगाना चाहते हैं तो सीधे सीधे इसको यूज कीजिए। हमेशा इस सवाल में कमी आती है, तो सीधे सीधे आपको क्या करना है, यहाँ पे चालीस लिखिए, चालीस का स्क्वायर बटा में आप लोग क्या कर देंगे, सौ कर देंगे, चालीस का स्क्वायर कर देंगे कितना आ जाएगा, सोलह सौ बटा में सौ, ये डबल जीरो से डबल जीरो कर जाएगा, माइनस सोलह परसेंट की क्या आ जाएगी कमी, यानी ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, क्योंकि सवाल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए क्या लिखा गया है, एक तूफान में एक तूफान में एक बगीचे के तीन सौ पेड़ों में से तीन सौ तिरालीस पेड़ स्थिर मतलब खड़े रहे, पेड़ों की संख्या में प्रतिशत कमी। तो सिंपल सा है, आप लोग ऐसे ले, ले सकते हैं। देखिए तीन सौ रुपये का सामान अगर आप लोग दो सौ तिरालीस रुपये में बेच रहे हैं तो आपको कितने का घाटा हो रहा है भैया, संतावन रुपये का घाटा हो रहा है, बटा में किस पे, तो तीन सौ पे, और गुणे क्या कर देंगे, सौ कर देंगे, ये डबल जीरो से ये डबल जीरो और तीन से काट देंगे कितना आ जाएगा, उन्नीस परसेंट की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। तो ये पहला वाला ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए क्या लिखा गया है, एक कार की कीमत में क्रमिक रूप से पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट की वृद्धि होती है, तो कीमत का समतुल्य मतलब चेंज आपको बताना है। <coughs> तो देखिए इस सवाल में भी, इस सवाल को भी लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है। तो बेस्ट अप्रोच क्या है, आप लोग रेशियो मेथड ट्राई कीजिए। देखिए पाँच परसेंट को, देखिए पाँच परसेंट को लिख सकते हैं बीस, एक बटा में बीस लिख सकते हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है, वृद्धि हो रहा है, वृद्धि हो रहा है ना, देखिए क्या बोला गया है, वृद्धि हो रहा है। तो पाँच परसेंट को अगर, अगर आप लोग जैसे इसको लिखेंगे पाँच परसेंट को एक बटा में बीस, देखिए सिंपल सा एक बार लिख के दिखा रहे हैं। देखिए पाँच परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटा में बीस, मतलब बीस का अगर आप लोग पाँच परसेंट निकालेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, वन मिल जाएगा। तो सिंपल सा बीस रुपये का सामान आप लोग कितने में बेच रहे हैं, इक्कीस रुपये में। आप लोग ऐसे समझिए, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ रहे होंगे। तो अब डायरेक्ट लिख देते हैं, क्योंकि अगर आप लोग देखिए SSC gd की तैयारी कर रहे हैं तो इसके पहले कहीं ना कहीं आप लोग पढ़ लिए होंगे, और मैं यही मान के चलता हूँ कि आपका जो बेसिक जो कंसेप्ट है वो क्लियर होगा। तो सीधे सीधे यहाँ पे पाँच परसेंट का मतलब एक बटा में बीस और वृद्धि हो रहा है तो बीस का रुपये का सामान इक्कीस रुपये में जाएगा।
दस परसेंट का मतलब होता है एक बटा में दस, दस रुपये का सामान ग्यारह रुपये में जाएगा। अब बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटा में पाँच, पाँच का सामान अब छः रुपये में चला जाएगा। अब ओवरऑल आप लोगों को क्या निकालना पड़ेगा, वृद्धि निकालना पड़ेगा, क्योंकि हमसे ओवरऑल चेंज पूछा है। तो ओवरऑल चेंज में आप लोग क्या करेंगे, तो आप लोगों को देखिए अगर आप लोग डिवाइड करेंगे दो से तो ये दो तिहाई छः और ये दस हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कितना आ जाएगा, सौ गुणा कर देंगे सौ गुणे पाँच, अब बटा में अगर इक्कीस तिहा कितना आ जाएगा तिरसठ और गुणे इलेवन। अब देखिए अगर आप लोगों को परसेंटेज चेंज निकालना पड़ता है तो हमेशा बेस वाली वैल्यू को सौ बनाना पड़ता है। यहाँ पे सौ गुणे पाँच है यानी पाँच सौ है। तो अगर आप लोग इस क्वेश्चन को आसानी वे में सॉल्व करना चाहते हैं तो सीधे सीधे क्या कर देंगे, यहाँ पे पाँच से डिवाइड कर देंगे तो इधर भी पाँच से डिवाइड करना पड़ेगा, करना पड़ेगा ना। देखिए कैलकुलेशन अपने आप भी आप लोग सोच सकते हैं। तो जैसे ये पाँच से काटेंगे ये पाँच कट जाएगा। अब इसको पाँच से जैसे डिवाइड करेंगे तो देखिए पाँच एक हमें क्या हो जाएगा, पाँच एक हमें क्या हो जाएगा, वैसे नहीं करेंगे तो सीधे देखिए ग्यारह तिया तैंतीस गुणा कर लीजिए, ग्यारह छः के छाछठ, और छाछठ में तीन जोड़ देंगे कितना आ जाएगा, उनहत्तर आ जाएगा। सीधे सीधे आप लोग क्या कर देंगे, पाँच से भाग कर दीजिए, क्या कर देंगे, ग्यारह तिया तैंतीस के तीन, ग्यारह तिया छाछठ और छाछठ तीन उनहत्तर, पाँच से जैसे डिवाइड करेंगे देखिए पाँच एक में पाँच, पुनः कितना बच जाएगा उन्नीस आ जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह, कितना बचेगा चार यानी तिरालीस, और पन्ना अठे चालीस, एक सौ अड़तीस दशमलव समथिंग। आप लोग देखिए एक सौ अड़तीस मतलब सीधे सीधे जैसे अगर आप लोग कंपेयर करेंगे तो देखिए यहाँ पे आप लोगों को मैं लिख के एक बार दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे तो सौ आ जाएगा, इसको मिटा देते हैं, आप लोग समझिए। अब सौ रुपये का सामान एक सौ अड़तीस दशमलव डॉट डॉट में जा रहा है, आप लोग समझिए। तो यहाँ से सौ से कंपेयर करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, अड़तीस मिलेगा। तो देखिए पहला वाला ऑप्शन रिजेक्ट हो जाएगा, दूसरा भी रिजेक्ट हो जाएगा, तीसरा भी, ये एक ही ऑप्शन बचा है और यही आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो बस सिंपल सा यही कंसेप्ट है, उम्मीद करता हूँ कि समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। देखिए क्या लिखा गया है, एक मोबाइल फ़ोन को पंद्रह सौ पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये में ख़रीदा गया था। इसके मूल्य में बीस परसेंट प्रति वर्ष की दर से मूल्य ह्रास हो, मतलब कमी हो रही है। दो वर्ष बाद इसका मूल्य आप लोगों को ज्ञात करना है। तो दो वर्ष बाद देखिए सबसे पहले बीस परसेंट, बीस परसेंट को कई बार मैं बता चुका हूँ। बीस परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटा में पाँच होता है। तो देखिए पाँच क्या हो रही है, कमी हो रही है, तो यहाँ पे माइनस लगा दीजिए, एक की कमी हो गई थी, ये कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। दो वर्ष के लिए है तो यहाँ पे स्क्वायर कर दीजिए। तो यहाँ से डायरेक्ट स्क्वायर करके अगर आप लोग लिखेंगे, देखिए पाँच का स्क्वायर कर देंगे कितना आ जाएगा, पच्चीस, और चार का स्क्वायर कितना आ जाएगा, सोलह आ जाएगा। सिंपल सा यही कंसेप्ट है। अब आप लोगों को क्या है, दो वर्ष बाद इसका मूल्य पूछा गया है।
दो वर्ष बाद इसका मूल्य पूछा गया है। मतलब आपको क्या दे दिया गया, देखिए पच्चीस यूनिट बराबर, पच्चीस यूनिट बराबर भैया पंद्रह हज़ार पाँच सौ दे दिया गया है। ये कितने गुना हो रहा है, देखिए पच्चीस छक्का डेढ़ सौ और यहाँ पे पचास, पच्चीस दूना के पचास यानी छः सौ बीस, यानी छः सौ बीस गुना हो रहा है। तो यहाँ पे सोलह गुणे क्या कर देंगे, छः सौ बीस कर देंगे। तो जैसे सोलह का छः सौ बीस में अगर आप लोग गुणा करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, तो देखिए जीरो सोलह दूना के बत्तीस के दो हासिल तीन, सोलह छक्का छियानवे तीन निन्यानवे, यानी पहला वाला ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। देखिए लिखा गया है यदि यच अपनी आय में से एक बटा तीन की बचत करता है और इतने रुपए प्रति माह खर्च करता है तो उसकी तो उसकी प्रति माह बचत की गणना कीजिए। तो देखिए इस सवाल को भी लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है। सबसे पहले देखिए अगर आप लोग एक कंसेप्ट पढ़े होंगे इनकम बराबर, देखिए इनकम बराबर क्या होता है, इनकम बराबर होता है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग होता है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे आय में एक बटा तीन की बचत कर रहा है, आप लोग समझिए। तो सबसे पहले इसकी इनकम हम हम लोग कितना मान सकते हैं, थ्री का मल्टीपल ले सकते हैं। तो मान लेते हैं इसकी इनकम हमारी क्या है, थ्री है, समझ रहे हैं। देखिए रात के ढाई बजे हैं और बीच में कुत्ते भी भौंक रहे हैं, मतलब सोचिए कोई बात नहीं है, हम लोग पढ़ाई पे फोकस करेंगे, हम लोग क्वेश्चन को देखते हैं, अदर बात पे ध्यान नहीं देना है। तो जैसे इसका अगर इस क्वेश्चन को आसानी में, में लगाया जा सकता है तो इनकम सबसे पहले जो इनकम है इसका थ्री ले लेते हैं। अब बोला गया है अपने इनकम का ये वन बाई थ्री, मतलब समझिए तीन का वन बाई थ्री निकालना पड़ेगा आपको। तो ये तीन से तीन कट जाएगा, वन आ जाएगा, समझ रहे हैं ना। तो यहाँ पे एक रुपये बचत कर रहा है तो दो रुपये क्या कर रहा होगा, खर्च कर रहा होगा, तभी दो प्लस एक मिलके ये थ्री हो रहा होगा। हमें कितना दे दिया गया, देखिए पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये प्रति माह खर्च करता है, तो दो यूनिट बराबर आपको कितना दे दिया गया है, पंद्रह हज़ार छः सौ दे दिया गया है। अगर आप लोग इसको जैसे डिवाइड करेंगे तो एक यूनिट बराबर क्या आ जाएगा, देखिए तो दो सते चौदह और दो अट्ठे सोलह, अठहत्तर सौ रुपये। तो हमसे वन यूनिट का मान यहाँ पे पूछा गया है, तो पहला वाला ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या लिखा गया है, जय के पेटीएम वॉलेट में पाँच सौ रुपये हैं, उसने पहले अपने बैलेंस में बीस परसेंट और फिर पच्चीस परसेंट की क्या है वृद्धि की, तो प्रारंभिक बैलेंस की तुलना में प्रतिशत वृद्धि आप लोगों को ज्ञात करना है। तो देखिए जब भी इस टाइप का सवाल आए तो सबसे पहले देखिए इस सवाल को लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है। तो आप लोगों को क्या फोकस करना है, ये पाँच सौ रुपये जो दिया है ना, इसका इस क्वेश्चन में कोई वैल्यू नहीं है, ये बस आप लोगों को गुमराह करने के लिए दिया गया है कि आप लोग इसके चलते क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम दीजिए। तो आपको ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत नहीं है।
यहाँ पे आपको देखिए बीस परसेंट लिखा गया है, पच्चीस परसेंट, और उम्मीद कर रहा हूँ कि बीस परसेंट का मतलब एक बटा में पाँच होता है। कुछ लोग कहेंगे सर बार बार बीस परसेंट आ रहा है, पच्चीस परसेंट आ रहा है, इसका मतलब क्या है? कहीं से कहीं ना कहीं इसका तो कुछ कनेक्शन होगा। तो हाँ जी, कनेक्शन बहुत कुछ है। आप लोग देखिए सबसे पहले एक से लेके ये जो बीस तक है ना, परसेंटेज का जो वैल्यू होता है, जैसे मान लीजिए एक बटा दो, एक बटा दो किसके बराबर होता है, पचास परसेंट के इक्वल होता है। तो ये आप लोग थोड़ा सा वर्क करेंगे तो आप लोग याद कर लीजिए, बार बार वही चीज़ें घूम घूम के आ रही है। आप लोग देखिए कहीं दस परसेंट, कहीं पच्चीस परसेंट, कहीं पे आपको बारह दशमलव पाँच परसेंट मिल जाएगा, जिसका मतलब एक बटा में आठ होता है। तो ये कैसे आएगा, तो जैसे देखिए मान लीजिए एक बटा में दो क्या है, ये भिन्न में है, भिन्न में है ना, यानी फ्रैक्शन में है। जैसे परसेंटेज में बदलेंगे तो सौ से आपको क्या करना पड़ेगा, गुणा करना पड़ेगा, तो सीधे सीधे पचास परसेंट आ जाएगा। समझ रहे हैं? तो उम्मीद करता हूँ आप लोग ट्राई कीजिएगा, इसी तरह एक से लेके बीस तक आप लोग निकाल के याद कर लीजिए। अब बीस परसेंट का मतलब एक बटा में पाँच वृद्धि हो रहा है, तो सीधे सीधे पाँच रुपये का सामान छः में चला जाएगा, चला जाएगा ना। अब देखिए पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटा में चार होता है। अब चार का सामान कितने में जाएगा, पाँच में चला जाएगा। सिंपल सा लॉजिक यही है। अब देखिए अगर ये पाँच से ये पाँच कट जाएगा क्योंकि सक्सेसिव चेंज हो रहा है, और दो से काटेंगे दो दूना के चार और दो तीन छः। ओवरऑल हमें क्या मिल रहा है, दो रुपये का सामान अगर आप लोग तीन रुपये में बेच रहे हैं, देखिए दो रुपये का सामान अगर आप लोग तीन रुपये में बेच रहे हैं, कितने का फ़ायदा हो रहा है, प्लस एक रुपये पर एक रुपये का फ़ायदा हो रहा है। किस पे हो रहा है, दो पे। एक बटा दो किसके इक्वल होता है, जस्ट पचास परसेंट के इक्वल होता है। तो इस सवाल का राइट आंसर यानी सेकेंड वाला ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। आप लोग देख सकते हैं ये पाँच सौ का इस क्वेश्चन में कोई रोल नहीं है, और जिसको कोई रोल नहीं मिलता है तो उसको हटा दिया जाता है। तो पाँच सौ से कोई मतलब नहीं है, सीधे सीधे आप लोगों को क्या करना था, परसेंटेज चेंज निकालना था। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। देखिए आगे क्या बोला गया है, यदि पेट्रोल की कीमत पंचानवे रुपये प्रति लीटर से एक सौ दस रुपये प्रति लीटर हो जाती है तो रवि द्वारा पेट्रोल की खपत को कितने प्रतिशत कमी की जानी चाहिए ताकि उसका खर्च उतना ही बना रहे। अब देखिए कुछ लोग ये सवाल देख के हड़बड़ा जाएंगे, आप लोगों को हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है। इस टाइप के क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ। क्यों? देखिए पंचानवे रुपये का सामान आप लोग सोचिए एक सौ दस रुपये में आप लोग बेच रहे हैं, तो सबसे पहले परसेंटेज निकालिए ना कितने का वृद्धि हो रहा है। तो पाँच से काटेंगे यहाँ पे कितना आ जाएगा, उन्नीस, पाँच दूना के दस, पाँच दूना के दस, बाईस आ जाएगा। देखिए उन्नीस का सामान अगर आप लोग बाईस रुपये में बेच रहे हैं तो कितने का फ़ायदा हो रहा है भैया, तो सबसे पहले देखिए तीन रुपये का, तीन रुपये का फ़ायदा किस पे हो रहा है, उन्नीस रुपये का। तीन रुपये पे कितने का फ़ायदा हो रहा है, उन्नीस रुपये का।
हो रहा है ना। अब आप लोग देखिए उन्नीस तीन बाईस होता है, गुणे क्या करना पड़ेगा, सौ करना पड़ेगा। तो ये तो आप लोग फ्रैक्शन में आप लोग ये समझिए, ये क्या है हमारा फ़ायदा हो रहा है प्लस तीन बटा में उन्नीस। लेकिन हमसे क्या बोला गया, देखिए यदि पेट्रोल की कीमत पंचानवे रुपये प्रति लीटर से एक सौ दस रुपये प्रति लीटर हो जाती है तो यहाँ पे तो वृद्धि हो रही है। अभी जस्ट इसके पीछे मैं कंसेप्ट बता चुका हूँ। क्या कंसेप्ट बता चुका हूँ, जब कोई भी चीज़ अगर बढ़ती है तो सेकेंड दूसरी वैल्यू क्या हो जाएगी, घट जाएगी। ये माइनस लगेगा, तीन तो हमारे क्या हो जाएंगे, भगवान हो जाएंगे, तीन भगवान हो जाएगा ना, तीन भगवान हो जाएंगे। उन्नीस से तीन जोड़ देंगे कितना आ जाएगा, बाईस आ जाएगा, बाईस आ जाएगा। गुणे आपको क्या करना पड़ेगा, सौ करना पड़ेगा। अब गुणे क्या करना पड़ेगा, सौ करना पड़ेगा। और यहीं से आपका क्या आ जाएगा, क्वेश्चन का आंसर आप लोग लगा सकते हैं। कैसे आएगा तो ये भी आप लोग अच्छे से समझ लीजिए। देखिए जैसे थोड़ा सा आप लोगों को कैलकुलेशन मतलब डिवाइड करना पड़ेगा, सीधे सीधे बाईस से आप लोग क्या कर देंगे, तीन सौ में भाग करेंगे। अब देखिए बाईस का में क्या आ जाएगा, बाईस आ जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा आठ अस्सी, और बाईस तिया छाछठ, बाईस चौके अट्ठासी, तो तीन बार जाएगा, तो बाईस तिया कितना आ जाएगा छाछठ, यानी यहाँ पे चार और यहाँ पे एक दशमलव लगेगा। अब देखिए तेरह से कौन सा स्टार्ट हो रहा है, तो एक ही ऑप्शन बचा है, तो इस सवाल का राइट आंसर मतलब ये चौथा वाला ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। देखिए अगर ये सवाल नहीं आपको समझ में आ रहा है तो सबसे पहले इसके पीछे जो कंसेप्ट बताए थे वो अगर आप लोग समझ लेंगे तो इस क्वेश्चन को आसानी में, में लगा सकते हैं। कुछ लोग लगेंगे इसी में जोड़ घटाना फार्मूला लगाने, कोई मतलब नहीं है। आप लोग जब भी एक वैल्यू इंक्रीज होगी तो दूसरी वैल्यू क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो ये कंसेप्ट आप लोग ए बी कंसेप्ट लगाइए और हर सवाल का निवारण है ये रोग, हर रोग की एक दवा ए बी कंसेप्ट है, तो इसको आप लोग सीखिए। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। देखिए लिखा गया है भिन्न तीन बटा चार को प्रतिशत में मतलब बदलना है। अभी जस्ट देखिए तीन बटा चार अगर आप लोग ज़्यादा दिन से पढ़ रहे हैं तो डायरेक्ट क्या होता है, पचहत्तर परसेंट के इक्वल होता है। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग यहीं पे रहने देते हैं, बाकी धीरे धीरे आपको सारी वीडियो कंटिन्यू मिलेगी। वादा तो नहीं कर सकता हूँ, देखिए थोड़ा बिजी रहते हैं, और बाकी जितना भी टाइम मिलेगा मतलब कोशिश करूँगा कि आपको डेली बेसिस पे मतलब क्लास आपकी जल्दी कंटिन्यू हो जाएगी। एक दो दिन समस्या है, उसके बाद से जल्दी ही समस्या का निपटारा हो जाएगा। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको ये सेशन कैसा लगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय राम जी की।